वेलकम बच्चे लोगों। आज हम आगे कंटिन्यू करेंगे उसी लाइट चैप्टर को जो हमारा साइंस का चल रहा है। तो हमने इससे पहले अभी तक पढ़ा क्या है? हमने मिरर पढ़ा है, मिरर में कनकेव मिरर पढ़ा है, कॉन्वेक्स मिरर पढ़ा है और competitive examination point of view के लिए जितनी बातें ज़रूरी थी वो सारी हमने पढ़ी हैं। Image formation, lens, image formation, magnification. अब आगे मैं पढ़ने पढ़ाने जा रहा हूं आपको लेंस क्या होता है। क्या पढ़ेंगे अभी हम? लेंस। तो सबसे पहले लेंस होता क्या है ये पढ़ेंगे हम। तो लेंस क्या होता है ये सुनिए। लेंस एक ऐसा ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है। लेंस क्या होता है? ये होता है ट्रांसपेरेंट मीडियम। लेंस क्या होता है? Transparent medium bounded by two surfaces, bounded by two surfaces, ये जरूर याद रखना है। Bounded by two surface, one of both surfaces are spherical, ठीक है, यानी कि at least one of both is spherical. तो लेंस एक ऐसा ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है जिसमें से जो जिसमें दो स्फेरिकल लेंसेज होती हैं, दो स्फेरिकल बाउंड्रीज होती हैं और उनमें से कोई एक स्फेरिकल हो। जैसे देखो यहां पे ये वाला भी लेंस है, यहां पे ये वाला भी लेंस है, ये वाला भी लेंस है, ये वाला भी लेंस है, ये भी लेंस है, ये भी लेंस है, ये भी लेंस है, ठीक है। अब ये जो नाम लिखे उनको भूल जाओ, ये सारे लेंस हैं। इस लेंस की देखो ये वाली बाउंड्री भी बाहर से अंदर की तरफ आ रही है, ये भी बाहर की तरफ से अंदर आ रही है। तो इस वाले लेंस को बोलते डबल कन्वेक्स लेंस। क्या बोलते? डबल कन्वेक्स लेंस, या इसको सिंपली कन्वेक्स लेंस भी बोलते हैं। यहां पे देखो इसकी एक ये वाली जगह प्लेन है और दूसरी ऐसे कन्वेक्स है, इसको बोलते हैं प्लेनो कन्वेक्स लेंस। इसमें देखो अंदर वाली भी ऐसी है, बाहर वाली भी ऐसी है, इसको कनकेवो कन्वेक्स लेंस बोलते हैं या इसको कन्वर्जिंग मेनिस्कस लेंस बोलते हैं। इसका जो नॉर्मल नेम है जो आप सबको याद रखना है, आप इसका ये नाम याद रखो, कनकेवो कन्वेक्स लेंस, ठीक है ना। क्या याद रखना है? कनकेवो कन्वेक्स लेंस। उसके बाद इसको बोलते हैं डबल कनकेव लेंस, इसको बोलते हैं प्लेनो कनकेव, इसको बोलते हैं डाइवर। इसको बताता हूँ अभी, देखो ये आप इन चीजों पे मत जाया करो। और मुझे तसल्ली नहीं आती है ना किसी की ऐसी चीजें बनाई हुई, मुझे इसमें तसल्ली नहीं आती। और मैं आपको एक बात बताऊं, कभी कभार आप बच्चे बोलते हो फलाने को यार मैं बिजी हूं तो मुझे अपने नोट देना, तुम क्या स्टेट चला रहे हो पूरा जो तुम बिजी हो? दूसरों के कंधों पर रखी हुई बंदूक का हमेशा निशाना गलत होता है। आप नोट खुद बनाया करो। मुझे तो ये जो मैंने आपको ये गूगल से इमेज लगाई है, मुझे तो इसमें मजा नहीं आ रहा है। देखो एक लेंस होता है ऐसे वाला ये, और एक लेंस होता है ऐसे वाला, ठीक है। जो मैंने ये पहले नंबर पे लेंस बनाया और ये दूसरे नंबर पे लेंस बनाया, पहले नंबर वाला लेंस सेंटर से मोटा और साइडों से पतला होता है, इस लेंस को कॉन्वेक्स लेंस बोलते हैं। और ये वाला लेंस देखो सेंटर से पतला और साइडों से मोटा है, इस वाले लेंस को कनकेव लेंस बोलते हैं। बस बात ही खत्म। पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये दो बातें ही याद रखनी है। एक मैंने आपको बताया कॉन्वेक्स और दूसरा बताया कॉन्केव। क्या होता कॉन्वेक्स लेंस? जो लेंस सेंटर से मोटा और साइडों से पतला हो उसको बोलते कॉन्वेक्स, और जो सेंटर से पतला और साइडों से मोटा हो उसको बोलते कनकेव। और यहां पे ये याद रखो, ये वाला कॉन्वेक्स लेंस है और ये वाला कनकेव लेंस है। बस डबल कनकेव का मतलब होता है कनकेव, या डबल कन्वेक्स का मतलब होता है कन्वेक्स, ठीक है ना। बस इतना याद रखना है। बाकी ये ऐसे आप देखते जाओ, टेंथ क्लास में इन दो की एप्लीकेशन होती है, हमारे एग्जाम में इनकी एप्लीकेशन नहीं होती है, ठीक है। अब मैं आपको आगे बताता हूं। तो अभी हमने पढ़ा एक कॉन्वेक्स लेंस और एक दूसरा पढ़ा हमने कनकेव लेंस। अब मैं चलता हूं आपको आगे बताने के लिए। अब ये चीजें भूलना नहीं है, संडे को आपका टेस्ट भी है। अब देखो प्यारे बच्चों, यहां पे ये वाला ले लिया हमने एक कॉन्वेक्स, ये वाला कौन सा लेंस है? कनकेव लेंस, ठीक है। इस कनकेव लेंस में देखो ये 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 ढेर सारी रेज ऑफ लाइट आ रही हैं, ये रे ये रे ये रे ये रे ये रे ये रे आ रही है।
तो ये वाली सारी रेज ऑफ़ लाइट जब इस पे पड़ रही हैं तो यहाँ पड़ने के बाद ये रेज बिखर जाती हैं। क्या हो जाती हैं? बिखर जाती हैं। अब बिखरने से मुझे एक शेर भी याद आ रहा है। बिखर जाती हैं जब ये रेज तो शेर था कि बिखरा हूँ सूखे पत्तों की तरह, बिखरा हूँ सूखे पत्तों की तरह, किसी ने समेटा भी तो बस जलाने के लिए, किसी ने समेटा भी तो बस जलाने के लिए। चलो, तो ये रेज बिखर जा रही हैं। कौन से लेंस से? कनकेव लेंस से। कनकेव लेंस से रेज बिखर जाती हैं, इसलिए कनकेव लेंस को बोला जाता है। रेज बिखर जाती हैं तो बिखरने को बोलते हैं diverge. Concave lens is also known as diverging lens. क्या बोलते इसको? डाइवर्जिंग लेंस। बस क्या? Concave lens is also known as diverging lens. बाकी जो पॉइंट यहाँ पे लिखे हैं उनको भूल जाओ, जो जो मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ़ उतना याद रखो। क्या? कनकेव लेंस से रेज बिखर जाती हैं, इसलिए कनकेव लेंस को क्या बोलते हैं हम? डाइवर्जिंग लेंस। और प्यारे बच्चों, कॉन्वेक्स लेंस पे जब रेज ऑफ़ लाइट आती हैं तो वो जुड़ जाती हैं एक पॉइंट पे, इसलिए इसको बोलते हैं, कॉन्वेक्स लेंस को बोलते कन्वर्जिंग लेंस। कन्वर्जिंग लेंस क्या बोलते? कन्वर्जिंग लेंस। एक बार फिर से मैं बता रहे बता रहा हूँ, कनकेव लेंस जो है वो रेज को बिखेर देता है, इसलिए उसको बोलते हैं डाइवर्जिंग लेंस। और कॉन्वेक्स लेंस जो है ये रेज को जोड़ देता है, इसलिए इसको बोलते हैं कन्वर्जिंग लेंस। देखो कन्वर्जिंग लेंस और ये क्या है? डाइवर्जिंग लेंस। ठीक है, यहाँ तक। अब आपको सिर्फ़ इतनी ही बात याद रखनी है, कौन सा कन्वर्जिंग लेंस है और कौन सा डाइवर्जिंग लेंस। ठीक है, यहाँ तक। चलें आगे, चलो चलते हैं आगे। अब देखो प्यारे बच्चों, ये जो आपकी स्क्रीन पे है ये कौन सा लेंस है? ये वाला है कॉन्वेक्स लेंस। और यहाँ पे मैं बना रहा हूँ ये वाला कौन सा लेंस है? ये कनकेव लेंस। ये ठीक है, एक हो गया कनकेव लेंस, एक हो गया कन्वेक्स लेंस। अगर बोर हो रहे हो तो थोड़ा सा देखो, अभी मैं अच्छी चीजें भी बताने वाला हूँ। शुरू शुरू में बड़ा धीरे पढ़ाता हूँ, फिर आगे आगे देखो।
हम्म, ये बताने से पहले मैं आपको क्यों ना ये बताऊँ, पहले ये वाला देखो, basic terms related to spherical lens, चाहे वो कनकेव लेंस, कन्वेक्स लेंस हो, चाहे वो कनकेव लेंस हो। देखो प्यारे बच्चों, ये वाला है, ये आ गया जी लेंस। जिस तरह मिरर के केस में मिरर के सेंटर को बोलते थे पोल, क्या बोलते थे? पोल। उसी तरह लेंस के सेंटर को बोलते ऑप्टिकल सेंटर। यही फिगर बनाना इसी तरह और ऐसा ही नोट करना। मिरर के सेंटर को बोलते, मिरर के मिड पॉइंट को हम बोलते थे पोल। लेंस के बीच वाले पॉइंट, इस वाले पॉइंट को बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर। चाहे वो कन्वेक्स लेंस हो, चाहे वो कनकेव लेंस हो, दोनों के सेंटर को क्या बोलते हैं? ऑप्टिकल सेंटर। पता चल गया आपको? सेंटर ऑफ कनकेव लेंस या convex lens is known as optical centre. अब मैं आपको ये बताने जा रहा हूं, ये F1 क्या है, C1 क्या है, ये F2 क्या है, ये C2 क्या है। बहुत बार आपको ना ये दिक्कत आई होगी समझने में, तो मैं यहां आपको बताने जा रहा हूं ये F1 C2 क्या होता है। देखो इस वाली इमेज को, ये वाली, ये वाली इमेज को मैं यहां पे दोबारा बताने जा रहा हूं, फिर मैं ये बताऊंगा। ये प्रिंसिपल एक्सिस बना दिया हमने, लेंस की एक पीस लेंस का ये है और दूसरा पीस लेंस का ये है, ठीक है। इसको मैंने यहां से खुद जानबूझ के थोड़ा ऐसे ऐसे रखा है। मान लो जो रेड वाला लेंस है, जो रेड वाला है, ये लेंस वन है, तो आप मुझे बताओ ये लेंस ऐसा है ना, मतलब ऐसा लेंस है, तो इस लेंस का सेंटर कहां होगा? इधर, ये है सेंटर, इसको हम बोलेंगे सी वन। इस लेंस, इस सेंटर का, इस वाले लेंस का फोकस पॉइंट कहां होगा? इधर, इसको हम बोलेंगे एफ वन। पता चल गया ना आपको, ये अपनी टर्मिनोलॉजी के लिए रखा है। अब ये जो ब्लैक वाला है, ब्लैक वाले को मैं मानता हूं एल टू यानी कि लेंस टू, तो इस ब्लैक वाले का सेंटर कहां होगा? इधर सी टू। इस ब्लैक वाले का फोकस कहां होगा? इधर, तो इसको बोलते हैं एफ टू। अब आप यहां पे आ जाओ, अब आपको मैंने ये बता दिया है एफ वन क्या है और सी वन क्या है, ठीक है ना। ये इस वाले एरिया का है, इस आधे का, इसका, इसका, इसका। अब मैं आपको बताता हूं ये टू एफ वन क्या है। देखो यहां से लेके यहां तक जो डिस्टेंस है इसको बोलते हैं ना फोकल लेंथ, तो इसको बोलते हैं एफ वन।
अब यहाँ से लेके यहाँ तक, ये मैंने आपको बताया हुआ है कि ये जो यहाँ से लेके यहाँ तक डिस्टेंस है, ये डबल होता है इसका। अगर ये F1 है तो ये क्या होगा? ये होगा F2 ठीक है ना? तो जितना F2 नहीं, इसको भी हम F1 ही बोलेंगे। जितना इसको F1 क्या बोले, इसको मैं बोलता हूँ, ये सेंटर रेडियस ऑफ़ कर्वेचर है ना तो इसको R1 बोलेंगे। ये हो गया F1 जितना डिस्टेंस ये है, उतना ही डिस्टेंस ये भी है ना। तो मान लो आर ये है F1 और यहाँ से लेके यहाँ तक भी है F1 तो एक F1 और एक F1 होता है दो F1 ये पेपर में आपको नहीं आएगा F1 क्या होता है F2 क्या होता। ये कभी कभार अगर आप किसी टेंथ वाले बच्चे को लगे पढ़ाने तो आपको ये जस्टिफाई करना पड़ेगा कि ये F1 क्या होता है C1 क्या होता है। तो ये इसलिए मैं बता रहा हूँ अदरवाइज़ ये हमारे कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ़ व्यू से इसका कोई रेलेवेंस नहीं है। ठीक है ना? तो उसी तरह F2 और C2 इधर वाले हिस्से का हो गया। तो देखो, अब आपको यहाँ पे ये पता चल गया है, ये F1 क्या है? तो F1 ये इस वाले पॉइंट का फोकस है। C1 क्या है? तो इस वाले पॉइंट का यहाँ पे सेंटर ऑफ़ कर्वेचर है। उसी तरह इस वाले का ये F2 और ये ये आ गया कन्वेक्स लेंस। और यहाँ पे देखिए ये वाला लेंस है तो इसका F2 और C2 ये हो गया, और ये वाला लेंस है, इसका F1 और C1 ये हो गया, और ये क्या हो गया? कनकेव लेंस। इसमें भी वही प्रिंसिपल एक्सिस है जो हमने मिरर में पढ़ा था, प्रिंसिपल एक्सिस। अब मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ कुछ, देखिए। अब वो वाला जो बना हुआ है पहले से ही यहाँ पे, उसको बोलते हैं हम कन्वेक्स लेंस, और इसको हम क्या बोलते हैं? कनकेव लेंस। ये रेज ऑफ़ लाइट आ रही हैं, गौर से सुनिएगा, मैं आपको एक बात बताने जा रहा हूँ। ये रेज ऑफ़ लाइट आ रही है, आ रही, आ रही, आ रही। तो ये रेज ऑफ़ लाइट जब यहाँ से आती हैं तो बिखर जाती हैं। तो प्यारे बच्चों, जब ये रेज ऑफ़ लाइट बिखर जाती हैं और अगर इन्हीं रेज ऑफ़ लाइट को हम इमेजिनरी एक्सटेंड करें पीछे पीछे पीछे, यहाँ पे, यहाँ, यहाँ, यहाँ और यहाँ कर दिए यहाँ पे, ठीक है ना। तो यहाँ पे जब इनको एक्सटेंड कर दिया, ये इसका सेंटर है, तो आप मुझे बताओ इसका फोकस कहाँ होगा? इधर। फोकस कहाँ होगा? पीछे। एक बार फिर से, फोकस कहाँ होगा? पीछे। कौन सा है ये? Concave lens. लाइट की रे कहाँ से जा रही है? इधर से आगे। जो साइन कन्वेंशन मिरर में है वही साइन कन्वेंशन यहाँ पे भी है। लाइट इस डायरेक्शन में जा रही, डिस्टेंस हम यहाँ से मेजर कर रहे, तो फोकल लेंथ क्या होगी? नेगेटिव। फोकल लेंथ क्या होगी? नेगेटिव। यही बात यहाँ पे थी जो मैं आपको अभी पढ़ाने की कोशिश कर रहा था।
देखो यहाँ पे मैं इसको एक बार इरेज कर देता हूँ। ये है इसकी फोकल लेंथ, ये है ना कनकेव मिरर, ये तो ये इसकी फोकल लेंथ है, ठीक है ना। इसकी फोकल लेंथ कहाँ है? यहाँ पे। अब अगर मैं बात करूँ कन्वेक्स लेंस की, तो यहाँ पे तो है ही है, ये है कन्वेक्स लेंस की, ये वाली, इसकी फोकल लेंथ कहाँ पे है? आगे। तो इसकी फोकल लेंथ होती है पॉजिटिव। क्यों पॉजिटिव होती है? देखो लाइट की डायरेक्शन भी आगे, फोकल लेंथ भी आगे, तो जो डिस्टेंसेस आगे की तरफ होते हैं वो क्या होते हैं? पॉजिटिव होते हैं। बस यहाँ पे आपको जो नोट करने वाली बात थी वो यही एक ही थी कि कनकेव लेंस की फोकल लेंथ क्या होती है? नेगेटिव, और कन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ क्या होती है? पॉजिटिव, ठीक है ना। आगे की तरफ आ रहे। मिरर के केस में भी मैंने आपको बताया था कनकेव मिरर, अगर ये कनकेव मिरर है तो कनकेव मिरर में ये मिरर है कोई, यहाँ से मैंने पॉलिश कर दी, फोकल लेंथ कहाँ पे है? इधर, तो कनकेव मिरर की फोकल लेंथ भी क्या थी? नेगेटिव। और अगर मैं कन्वेक्स लेंस मिरर की बात करूँ तो फोकल लेंथ कहाँ थी? आगे, तो फोकल लेंथ क्या थी? पॉजिटिव थी, ठीक है। एक बार आप लेंस को और मिरर को पैरेलली रख के सोच के पढ़ना, इसमें मैं आप ज्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ। अगर आप बच्चे होते ना टेंथ क्लास में, तो मैं इन लेंसेज को भी 110% फोकस करता, बट आप लेंसेज का क्वेश्चन जरा कम आता है पेपर में, मिरर का ज्यादा आता है, इसलिए मैं इसको फोकस नहीं कर रहा हूँ। अब मैं इसको फोकस नहीं कर रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि आपने छोड़ देना है, आपने इसको मिरर के साथ कंपेयर करके पढ़ना है। चलिए आगे पढ़ते हैं थोड़ा थोड़ा। अब देखिए प्यारे बच्चों, प्यारे बच्चों जी, ये वाला जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ स्क्रीन पे, ये भी क्या है? ये भी साइन कन्वेंशंस हैं, बट ये वाले जो साइन कन्वेंशंस हैं ये भी पेपर में कभी नहीं आते हैं। ये मैंने ऐसे यहाँ पे लाया है आपको ताकि क्लियर हो जाए बातें कि जो हमने मिरर में पढ़ा था प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर वाले डिस्टेंस पॉजिटिव होते हैं, वहाँ पे हमने पढ़ा था पोल से इधर वाले नेगेटिव, और यहाँ हम पढ़ रहे हैं ऑप्टिकल सेंटर के इधर वाले नेगेटिव और इधर वाले पॉजिटिव, नीचे वाले नेगेटिव, चाहे ये वाला लेंस हो चाहे ये वाला लेंस हो, दोनों में एक ही केस होता है। और जो बात मैंने अभी बताई, focal length of convex lens is always positive, बताया ना मैंने अभी आपको यहाँ वाला कि कन्वेक्स लेंस वाला फोकल लेंथ क्या होता है, पॉजिटिव होता है, ये मैंने बताया आपको। यही चीज यहाँ पे लिखी हुई है, इसलिए मैं इसको ज्यादा एनर्जी नहीं वेस्ट करूँगा, एनर्जी मैंने बचा के रखी हुई है अभी आगे आने वाले टॉपिक के लिए, तो ये पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, ऐसे हल्का सा याद रख दो। ये भी मैंने आपको बता दिया, ये अभी ऐसा होता है, ये फोकल लेंथ ऐसी होती है, तो पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। अब देखिए आगे जी, ह्यूमन आई के बारे में पढ़ते हैं। देखो सुनते जाओ मेरी बात। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताऊँ, चाहे आप किसी भी रिलीजन के हों, इसी टॉपिक के लिए मैंने एनर्जी बचा के रखी थी। पहले आप बोर हो रहे थे ना, अभी आपकी बोरिंग दूर करता हूँ। देखो प्यारे बच्चों, ये हमारी आँख है, तो आँख के बारे में मैं पहले आपको कुछ बातें बताता हूँ, फिर आगे बढ़ते हैं। दिस इज ह्यूमन आई, और हमारी आँख का ये जो ब्लैक वाला हिस्सा होता है इसको प्यूपिल बोलते हैं, टेंथ क्लास में आपने पढ़ा है। इस वाले हिस्से को कॉर्निया बोलते हैं। ये साइडों में जो ऊपर की तरफ ऐसे होता है इसको बोलते हैं इरिस, ये वाला इधर से भी ऐसे और इधर से भी ऐसे इरिस होता है। इसके ऊपर यहाँ पे स्क्लीरा होता है, बट ये ये वाली व्हाइट वाली ये जो ये इसको स्क्लीरा बोलते हैं। और आँख के बीच यहाँ पे देखिए एक लेंस होता है, ये वाला व्हाइट कलर का। आपको याद क्या करना है, आपको यही याद रखना है कि आँख के बीच कौन सा लेंस होता है, तो आँख के बीच कॉन्वेक्स लेंस होता है। बस आँख के बीच कौन सा लेंस होता है, कॉन्वेक्स लेंस। एक बात आपको ये याद रखनी है जिसको मैं टिक कर रहा हूँ, और इस लेंस को पकड़ा होता है, यहाँ पे मसल्स होते हैं, इनको बोलते हैं ciliary muscles, ciliary body and ciliary muscles बोलते हैं इनको। तो आपको ये याद रखना है बस, और कुछ नहीं याद रखना, ठीक है। यहाँ तक क्या क्या याद रखना, एक लेंस याद रखना, आँख के बीच कन्वेक्स लेंस होता है, और कन्वेक्स लेंस को किसने पकड़ा होता है, सिलरी मसल। अब प्यारे बच्चों यहाँ से ये कोई रेज ऑफ लाइट आ रही है, तो अब आप मुझे बताओ ये वाला लेंस कौन सा वाला लेंस है, ये वाला कन्वर्जिंग लेंस है या डाइवर्जिंग लेंस है? तो हमारी आँख के बीच जो लेंस है ये कन्वेक्स लेंस है, और कन्वेक्स लेंस रेज को क्या करेगा, कन्वर्ज। कहाँ कन्वर्ज करेगा, यहाँ पे पीछे, यहाँ। तो जहाँ पे ये रेज को कन्वर्ज करेगा ये वाली, ये इस पूरी लेयर को बोलते हैं रेटिना। क्या बोलते हैं, रेटिना। तो जब हम कोई इमेज देखते हैं वो इमेज कहाँ बनती है, रेटिना पे। रेटिना के पीछे देखिए ये वाला एरिया है, इसको बोलते हैं ऑप्टिक नर्व। इस ऑप्टिक नर्व से नर्व्स लगी होती हैं, रगें लगी होती हैं, जो कहाँ ले जाती हैं मैसेज, ब्रेन में, और ब्रेन में वो बनाती हैं क्या, इमेज। अभी मैं आपको बताऊँगा यहाँ पे रॉड सेल्स होते हैं और यहाँ पे कौन सेल होते हैं, मैं धीरे धीरे बताऊँगा, अभी रुको, जहाँ पे उसकी जरूरत है ना मैं वहाँ बताऊँगा। देखो जब मैं आपको कलर ब्लाइंडनेस बताऊँगा तो तब वहाँ बताऊँगा, ये मैंने आपको यूट्यूब पे भी बताया हुआ है थोड़ा।
तो आगे देखिए, ये आ गया जी, ये ब्रेन में ले जाती हैं, मैसेज ले जाती हैं। सबसे पहले ये वाला जो एरिया है ना, ये ये वाला एरिया, ये हार्डली एक से लेके डेढ़ मिलीमीटर तक होता है। कितना? एक से लेके डेढ़ मिलीमीटर तक। एक बार फिर से सुन लो, कितना? एक से लेके डेढ़ मिलीमीटर तक। और प्यारे बच्चों, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से दो से तीन ट्रिलियन, एक बार फिर से सुन लो, दो से तीन ट्रिलियन नर्व्स गुजरते हैं और दिमाग के साथ कनेक्शन भेजते हैं ब्रेन में, क्योंकि यहाँ पे जो इमेज बनती है वो रियल एंड इन्वर्टेड बनती है और ब्रेन में इमेज बनती है वर्चुअल एंड इरेक्ट। हमारी आँख के रेटिना पे जो इमेज बनती है वो रियल एंड इन्वर्टेड बनती है और ब्रेन में उसी इमेज को वर्चुअल एंड इरेक्ट बनाते हैं ये ऑप्टिकल नर्व्स। कितना डायामीटर है? एक से डेढ़ मीटर। और कितने नर्व्स गुजरते हैं? दो से तीन ट्रिलियन, दो से तीन ट्रिलियन। अब ये बनाने वाला खुदा नेचर ये कहता है, अरे देख अपनी आँख से, मैंने एक से डेढ़ डेढ़ मिलीमीटर के इस एरिए से दो से तीन ट्रिलियन नर्व्स गुजारी और कभी ऐसा नहीं हुआ एक रग दूसरी रग से जुड़ जाए। अगर एक रग दूसरी रग से जुड़ जाए और शॉर्ट सर्किट की होने की वजह से इंसान एक दूसरे को उल्टा देखने लगते हैं। मैं आपको देखूँ, आप मुझे उल्टा दिखोगे, आप मैं आप आप मुझे देखोगे तो मैं आपको उल्टा दिखूँगा। This is nature. फिर वही नेचर कहता है क्या? फाबी आलाई रब्बी कुमा तुकज़्ज़िबान and which of our blessings you will deny. फिर वही नेचर कहता है अम खला का गैरुकुम, क्या खुद ही बन गए हो? क्या आप ही बन गया सारा इंसान? क्या सारी दुनिया ऐसे ही बन गई? इसको कोई बनाने वाला है, इस दुनिया को बनाने वाला कोई क्रिएटर है। ठीक है, यही नेचर होती है, इसीलिए हम चीजें पढ़ते हैं ताकि इंसान अपने क्रिएटर को पहचाने। अदरवाइज एग्जाम पास करना तो कोई भी एग्जाम पास कर लेता। आप बच्चे एक साल बैठो, ऑथेंटिक चीजें पढ़ो, साल के अंदर आप दुनिया का बड़े से बड़ा एग्जाम क्वालिफाई कर दोगे। सिर्फ चीजों को समझने की दिक्कत होती है, चीजों को उस एंगल से पहचानने की जरूरत होती है। ठीक है, या वही नेचर कहता है मां गरर राफी अजाबिकुम, अरे मुझे तुम्हें अजाब दे के क्या होगा? मैं तो चाहता हूँ कि जितने भी आ, बंदे हैं वो आ, क्या बन जाए, ओबेइंग बन जाएँ।
ये है। तो इस जगह से बहुत कम नर्व, बहुत ज्यादा नर्व्स गुजरती हैं जो ब्रेन में क्या करती हैं, इमेज बनाती हैं, ठीक है। अब मैं आपको बायोलॉजी नहीं पढ़ा रहा हूं यहाँ पे कि मैं आपको ये बताऊंगा प्यूपल का फंक्शन, कॉर्निया का फंक्शन, इरिस का फंक्शन, इसका फंक्शन, इसका फंक्शन, इसका, इसका, सबका फंक्शन। मगर एक बात बता दूं, अगर कभी आपको कोई पूछेगा कि प्यूपल का कलर ब्लैक क्यों होता है, हाँ ये सवाल बनता है। आप अगर मुझसे पूछेंगे तो ठीक, नहीं तो मैं खुद ही अपने आप को पूछूंगा प्यूपल का कलर ब्लैक क्यों होता है। तो प्यारे बच्चों सुनिए, कोई भी चीज ब्लैक क्यों होती है? दुनिया की हर चीज ब्लैक इसलिए होती है कि वो कोई भी कलर रिफ्लेक्ट नहीं करती, सारे के सारे कलर एब्जॉर्ब करती है। जब कोई भी चीज सारे कलर एब्जॉर्ब करती है तो वो हमें ब्लैक दिखती है। प्यूपल पे जैसे लाइट पड़ती है तो ये लाइट को एब्जॉर्ब करता है और लाइट अंदर की तरफ चली आती है, तभी प्यूपल ब्लैक है। ब्लैक होल को ब्लैक होल क्यों बोलते हैं? इतनी ज्यादा इंटेंसिटी होती है कि लाइट भी उसके अंदर चली आती है, ठीक है। तो आंख में अभी मैंने आपको आई नहीं पढ़ाई है, मैंने आपको सिर्फ ये बताने की यहां पे कोशिश करी है कि रेज ऑफ लाइट कहां पे जुड़ती हैं, कहां पे? रेटिना पे। नॉर्मल ह्यूमन आई में रेज ऑफ लाइट कहां जुड़ती है? रेटिना पे। अब देखिए आगे, देखो ये शायद आपको इमेज दिख रही होगी, पता नहीं मुझे लग रहा है आपको नहीं दिख रही होगी, तो मैं इसको जरा बड़ा कर देता हूं, एक मिनट रुको। मैंने आपके लिए वो इमेज जो छोटी थी उसको बड़ा किया है, ये आई पड़ी है हमने। तो अब जरा यहां देखिए, अगर आपको ये कलर विजिबल है तो ठीक है, अगर मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद ये वाला कलर विजिबल नहीं है अच्छे से, तो मैं इसको इमेज को आपको बताऊंगा। देखो ये कोई रेज ऑफ लाइट आ रही है किसी ऑब्जेक्ट से, ठीक है, और यहां पे प्यारे बच्चों है ये लेंस, एक रे ऑफ लाइट ये आ रही, दूसरी रे ऑफ रे ये आ रही, तो दोनों रेज ऑफ लाइट कहां मर्ज हुई हैं? दोनों रेज ऑफ लाइट जुड़ी कहां पे हैं? रेटिना पे। तो इमेज कहां बनेगी? रेटिना पे। तो जब इमेज बन रही है रेटिना पे तो ये क्या है? ये वाली हो गई नॉर्मल ह्यूमन आई। क्या हो गई ये? नॉर्मल ह्यूमन आई। अब यहां पे देखिए एक रे ये आ रही है, एक रे ये, एक रे ये, दो तीन जितनी भी, ये सारी की सारी रेज कहां कन्वर्ज हो गई हैं? रेटिना के पीछे। ये रेटिना है ना, रेटिना से पीछे मतलब रेटिना से पहले। तो जब रेज ऑफ लाइट रेटिना से पहले कन्वर्ज हो गई हैं तो अब बंदे में देखने का डिफेक्ट आ गया है। क्या आ गया है देखने का? डिफेक्ट। ऐसे डिफेक्ट ऑफ विजन को बोलते हैं मायोपिया। क्या बोलते हैं? मायोपिया।
हेडिंग डालनी है आपको डिफेक्ट ऑफ विजन। ऐसे डिफेक्ट ऑफ विजन को आपको बोलना है मायोपिया बोलते, और ऐसे डिफेक्ट ऑफ विजन को हम नियर साइटेडनेस भी बोलते हैं, या इसको मायोपिया बोलते या क्या बोलते, नियर साइटेडनेस। अब मायोपिया या नियर साइटेडनेस की डेफिनेशन क्या होगी, तो मैं बोलूँगा तो आप लिखोगे। लिखिए, it is that defect of vision, it is that defect of vision in which, in which a person, in which a person can see nearby object clearly. नजदीक वाली चीज अच्छे से देख सकता है, but cannot see distance object clearly. नजदीक वाली चीज देख सकता है और दूर वाली चीज नहीं देख सकता। अब इसके आगे टेक्निकल बातें मैं बताऊँगा। आखिर इसका कारण क्या है, काजेज पेपर में पूछे जाते हैं। अब अगर हम मायोपिया और हाइपर मायोपिया के कारण याद रखेंगे तो प्यारे बच्चों वो हमें भूल जाएँगे। अब मैं आपको प्रैक्टिकली यहाँ पे बता रहा हूँ। देखो, रेज ऑफ लाइट आ रही है, इनको कहाँ कन्वर्ज होना चाहिए था, रेटिना पे, मगर रेज ऑफ लाइट रेटिना पे कन्वर्ज नहीं हुई। कहाँ कन्वर्ज हुई, पीछे। तो कारण क्या है, देखो एक लेंस ये वाला है, दूसरा लेंस ये वाला है। मैं क्लास में ऑफलाइन में भी ऐसे ही पढ़ाता हूँ और बच्चों से पूछता हूँ। अब आप मुझे बताओ, ये लेंस वन है, ये लेंस टू है, इस लेंस से ये कोई, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है और ये इस लेंस का प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। अब ये कोई रे ऑफ लाइट आ रही पहले लेंस पे, ये कोई रे ऑफ लाइट आ रही दूसरे लेंस पे। आप मुझे बताओ ज्यादा टाइम कौन सी रे लगाएगी, ये वाली रे बाहर आने में टाइम लगाएगी या ये वाली रे बाहर आने में टाइम लगाएगी? सोचो, सोच के बताओ, फिर से सोचो। मैं एक बार फिर से पूछता हूँ, एक ब्लैक वाली रे ये आ रही है, दूसरी रे ये आ रही, लाइट की रे। आप मुझे बताओ ये वाली रे जल्दी बाहर निकल जाएगी या ये वाली रे? बताओ। हाँ, पहले वाली कि दूसरे वाली? अरे वेरी गुड, पहले वाली, क्योंकि लेंस है पतला, रे जल्दी बाहर आ जाएगी। यहाँ पे लेंस है मोटा, रे लेट बाहर आएगी। तो आप मुझे बताओ यहाँ पे रे जल्दी कन्वर्ज हुई है या लेट कन्वर्ज हुई है? जल्दी कन्वर्ज हुई है। तो जब रे ऑफ लाइट जल्दी कन्वर्ज हुई है, इसका मतलब लेंस क्या हो गया है? पतला।
लेंस बिकम थिन। बताओ कनकेव मिरर का ना सॉरी बताओ मायोपिया का कारण क्या है? नियर साइटेडनेस का कारण क्या है? लेंस हो जाता है पतला। ठीक है, एक कारण ये पेपर में आता है। क्या कोई और कारण है? अरे हाँ, देखो मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, एक लेंस है ये, दूसरा लेंस है ये। तो प्यारे बच्चों आप मुझे बताओ इसका पहले वाले का फोकल लेंथ बड़ा होगा या दूसरे वाले का फोकल लेंथ बड़ा होगा? बताओ। अगर लेंस मोटा है ना तो फोकल लेंथ ज्यादा होगा, अगर लेंथ पतला है ना तो फोकल लेंथ छोटा होगा। तो आप मुझे बताओ लेंस क्या हुआ था? पतला, तो पतले लेंस की फोकल लेंथ क्या होती है? कम। दूसरा कारण, focal length becomes small, focal length become small. ठीक है, यहाँ तक। तीसरा क्या कारण है? मैं सारे कारण पढ़ा रहा हूँ जो पेपर में आज तक पूछे गए हैं। तीसरा कारण क्या है? देखो अब इस वाली फिगर को गौर करो, यहाँ पे जो मैं ये बना रहा हूँ इसको बोलते हैं सिलरी मसल्स, ठीक है ना। अब मैं चलो आपको रियल इमेज पे ले जाता हूँ, यहीं देखो, यहाँ पे ये वाला और ये वाला है सिलरी मसल्स। आप मुझे बताओ अगर लेंस हो गया है पतला, यानी कि लेंस पतला हो गया तभी मायोपिया हो गया ना, लेंस पतला हो गया। आप मुझे बताओ सिलरी मसल लूज हुए या टाइट हुए? आपका जो जहन बोलेगा ना वही आंसर होगा। अगर सिलरी मसल हो गए लूज, इसका मतलब लेंस हो गया लूज, और जब लेंस हो गया लूज तो वो हो जाता है मोटा, ढीला लेंस हो जाता है ना, मोटा हो जाता है। अब अगर सिलरी मसल टाइट हो गए हैं, ciliary muscle tight tight tight, ये वाले भी टाइट, तो ये लेंस को क्या करेंगे? पुल करेंगे। ये अपनी तरफ पुल करेगा, ये अपनी तरफ पुल करेगा। तो जब सिलरी मसल टाइट होंगे तभी लेंस पुल होगा ना, और जब लेंस पुल होगा तो लेंस पतला हो जाएगा। यानी कि तीसरा कारण ciliary muscle become tight, ciliary muscle becomes tight. क्या कोई और कारण है? अरे एक कारण और भी होगा। देखो जब सिलरी मसल हो गए टाइट, इस सिलरी मसल ने लेंस को ऊपर की तरफ पुल किया, इस सिलरी मसल ने लेंस को अपनी तरफ पुल किया, तो लेंस क्या हो जाएगा? लंबा। लेंस क्या हो जाएगा? लंबा हो जाएगा। तो चौथा कारण क्या है? लेंस बिकम्स लॉन्ग। ठीक है, इसको इलोंगेटेड ऑफ लेंस भी बोलते हैं। मैं ऐसे भी लिख देता हूं, कभी कभार पेपर में ऐसे भी आता है, Elongate, E L O N G A T E D, elongated of lens, इसको इलोंगेटेड ऑफ लेंस भी बोलते हैं। ये मुझे पता है आज वाला टॉपिक जरा डिफिकल्ट है आगे, तो ये मैं आपको लाइव भी पढ़ाऊँगा। संडे को जब हम लाइव क्लास लेंगे तो मैं वहाँ पढ़ाऊँगा आपको, या अगर छुट्टी नहीं रखी तो देखते हैं क्या होता है, देख सो, सोचते हैं। तो ये चार कारण है, एक दो तीन चार, चारों के चारों कारण एक ही जैसे हैं। कभी कभार पेपर में ये आ जाता है, कभी ये आता है, कभी ये आता है, कभी ये आता है। अब ये डिपेंड करता है एग्जामिनर पे, बट जब भी कोई कारण आता है यहीं से आता है, इससे बाहर नहीं आता है। तो अभी मैंने आपको बताई आई क्या होती, आई की वर्किंग, मायोपिया, नजदीक की चीज दिखती है, दूर की चीज नहीं दिखती, इसको नियर साइटेडनेस भी बोलते हैं। इसके कारण मैंने आपको बताए। अब बताता हूँ इसकी करेक्शन क्या है, इसकी करेक्शन क्या है। देखो यहाँ पे कन्वर्ज होनी चाहिए थी रेज, बट कन्वर्ज कहाँ हो रही है, पीछे, यानी कि आई लेंस की कन्वर्जिंग पावर बढ़ गई है। कन्वर्जिंग पावर क्या हो गई है, बढ़ गई है। ये भी याद रखना, कन्वर्जिंग पावर क्या हो गई है, बढ़ गई है। तो अब हम चाहते हैं कि कन्वर्ज यहाँ पे ना कन्वर्ज हूँ, दूर कन्वर्ज हूँ, यानी कि हम रेज ऑफ लाइट को खोलना चाहते हैं। मैं यहाँ पे बड़ी इमेज करके बनाता हूँ ताकि आप बच्चों को, ये आँख है आपकी, ठीक है, आपकी आँख ऐसी है, चलो ये बना दिया लेंस। तो प्यारे बच्चों ये रेज ऑफ लाइट आ रही हैं, ये कन्वर्ज हो रही है ना यहाँ पे, यहाँ पे कन्वर्ज। अब मैं चाहता हूँ कि ये रेज ऑफ लाइट कन्वर्ज ना हो बल्कि थोड़ी सी डाइवर्ज हूँ। डाइवर्ज करने के लिए कौन सा मिरर लगाते हैं, सॉरी कौन सा लेंस लगाते हैं? तो डाइवर्ज कराने के लिए लगाया जाता है कौन सा लेंस? डाइवर्ज करने के लिए लगाया जाता है कन्वर्जिंग लेंस। कौन सा लेंस? Converging lens, converging नहीं, sorry diverging lens, I am sorry, very sorry, क्या बोलते हैं इसको? डाइवर्जिंग लेंस। तो जब ये रे आ रही आ रही यहाँ पे, ये आ रही यहाँ पे, ये लेंस क्या करेगा? डाइवर्ज करेगा, तो डाइवर्ज रे यहाँ पे आएगी, ये वाली डाइवर्ज रे यहाँ पे आएगी। अब डाइवर्ज्ड रेज जब यहाँ पे पड़ेंगी तो वो जुड़ेंगी कहाँ पे? रेटिना पे। अब इंसान को इमेज सही दिखेगी। तो नियर साइटेडनेस क्या होता है एक बार सुन लो। In this defect of vision a person can see nearby object clearly but can not see distant object clearly. ठीक है, यहाँ तक। इसके कारण क्या हैं? सबसे पहला कारण आई लेंस क्या हो जाता है? पतला। जब आई लेंस पतला हो जाता है। दूसरा कारण फोकल लेंथ बिकम स्मॉल। तीसरा कारण सिलरी मसल बिकम्स टाइट। जब सिलरी मसल टाइट होते तो लेंस होता लंबा, इलोंगेशन ऑफ आई लेंस।
और converging power of lens decreases decreases नहीं converging power of lens increases lens की कन्वर्ज करने की पावर बहुत ज़्यादा हो जाती, तभी वो पहले कन्वर्ज करते। अब ठीक कैसे करते हैं? तो this can be corrected by specs of concave lens ठीक है? कंकेव लेंस वाली वो यूज़ करते हैं। ठीक है यहाँ तक? तो अब हम इतना ही रखते हैं, नहीं तो आप पे बर्डन हो जाएगा। अब मैं आपको कल अगले एपिसोड में पढ़ाऊँगा हाइपर मायोपिया क्या होता है, एस्टिग्माटिज्म क्या होता है, एस्टिग्माटिज्म के बारे में कुछ पढ़ेंगे और कलर ब्लाइंडनेस पढ़ेंगे, प्रिसबायोपिया पढ़ेंगे। फिर मैं आपको बताऊँगा सिलेंड्रिकल लेंसेज क्यों यूज़ करते हैं, बाईफोकल लेंस क्यों यूज़ करते हैं, और फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे रेनबो और और हम पोलराइजेशन पढ़ेंगे, इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन पढ़ेंगे। फिर इसके बाद आपका लाइट चैप्टर का टेस्ट होगा और उस टेस्ट को हम सोल्यूशन बताएँगे आपको। आज के लिए इतना ही। Thank you and God bless you.